Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अदिति शाह और आज के लेक्चर में हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास 11th accounts का चैप्टर नंबर 12, जिसका नाम है bank reconciliation statement. ठीक है, तो बच्चों हम पहले समझ लेते हैं कि bank reconciliation statement आखिर होता क्या है। तो bank reconciliation statement का मतलब ये होता है, brs को हम इसलिए प्रिपेयर करते हैं ताकि जो भी डिफरेंसेस हैं हमारी cashbook के बैंक कॉलम में और हमारे बैंक स्टेटमेंट या बैंक पासबुक के बीच में जो डिफरेंसेस है उनको रिकंसाइल करने के लिए। मतलब ये क्या होता है मैम, देखो आपको समझ में आएगा। पहले हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे अच्छा आप ये बताइए, आपने जब cashbook पढ़ा था तो आपको याद है हम डबल कॉलम cashbook बनाया करते थे? बिल्कुल याद है मैम। तो cashbook में हमारे दो कॉलम्स हो जाते थे, कैश और बैंक। ठीक है, ये हो गया कैश और ये बैंक। ठीक है, अब बच्चों एक बात बताओ, जब भी जब भी जब भी जब भी पैसा आता था, जब भी रिसीट होती थी, ठीक है, जब भी हमें पैसा मिलता था कैश में या चेक में, तो हम उसको कहाँ लिखते थे? डेबिट साइड पे। यहाँ पे सारी हमारी रिसीट्स आती थी। ठीक है, मतलब ये तब होता था जब ये मेरा कैश या बैंक बैलेंस बढ़ रहा है, ठीक है, वो मेरा डेबिट साइड में रिकॉर्ड होता था। और जितने भी पेमेंट्स होते थे, ठीक है, वो मेरे कहाँ पे रिकॉर्ड होते थे? क्रेडिट साइड में, cashbook की। जितने भी पेमेंट हो रहे हैं, मतलब जब भी मेरा कैश जा रहा है या मेरे बैंक से पैसा जा रहा है, ठीक है, मतलब मेरा जब कैश या बैंक बैलेंस घटता है तब मैं उसको क्रेडिट करती हूँ। हमेशा देखा है जब हम purchases account debit to bank करते हैं, मतलब टू बैंक क्यों करते हैं? मतलब हमारा बैंक बैलेंस घट रहा है, हमारा पैसा जा रहा है बैंक अकाउंट से, ठीक है, तो इसलिए आप उसको क्या करते हो? क्रेडिट। तो ये तो आपको पता है बच्चों, बहुत अच्छे से पता है, हम लोग बहुत अच्छे से कर भी चुके हैं। लेकिन आपको एक चीज़ और बताती हूँ। क्या मैम? देखो ये वाली जो, ये जो cashbook है ये कौन बनाता है? ये हम बनाते हैं, ठीक है, ये हमारा, ये हम ऐसा मान के चलो ये हमारा बिजनेस बनाता है, ठीक है। बिजनेस के पास अपनी खुद की cashbook होती है, लेकिन इसी बिजनेस का एक बैंक में अकाउंट खुला होता है, ठीक है। तो जो बैंक है वो क्या मेंटेन करके रखता है? वो मेंटेन करके रखता है बैंक स्टेटमेंट या कह लो उसको पासबुक, बैंक स्टेटमेंट या पासबुक होता है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है बच्चों, सारी चीजें उल्टी होती हैं। उल्टी मतलब मैम, जब भी बैंक बैलेंस, बैंक के पास जब पैसा आता है, ठीक है, अभी आपने यहाँ तक जो सोचा था बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचा, सोचा था, ध्यान से सुनो, ठीक है, अभी पहले हम बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं। जब कैश या चेक हमें आ रहा है, अभी हम सिर्फ चलो बैंक की बात करते हैं, जब हमें पैसा आ रहा है बैंक में तो हम क्या करते हैं, डेबिट, ठीक है, और जब हमारे बैंक से पैसा जा रहा है तो हम क्या करते हैं, क्रेडिट। लेकिन बैंक में क्या होगा बच्चों, बैंक जब बिजनेस से पैसा लेगा, ठीक है, तो वो एक तरीके से क्या हो रहा है, सामने वाले से लोन ले रहा है, लोन की तरह ले रहा है बैंक, ठीक है। तो क्या हो रहा है, ये हम जमा कर रहे हैं लेकिन बैंक को हम बैंक को पैसा दे रहे हैं, तो बैंक क्या करता है, उसको बच्चों क्रेडिट करता है, ठीक है। तो जब भी पैसा रिसीव होता है, जितनी भी रिसिप्ट्स आती है हमारी, ठीक है, जब भी हमारा बैंक बैलेंस बढ़ता है वो हमारा बढ़ता है क्रेडिट साइड पे। और जब भी, जब मैं बैंक से पैसा निकाल रही हूं, ठीक है, मैं पैसा वापस ले रही हूं, तो वो मेरा आ जाता है, जितनी भी पेमेंट्स मेरी आ जाती है डेबिट साइड में। इसका एक बहुत अच्छा आपको मैं एग्जाम्पल देने वाली हूँ। जैसे आपको, आपने कभी देखा होगा जब आप गूगल पे, पेटीएम, फ़ोन पे, इन सबसे कभी भी जब भी आप पेमेंट करते हैं ऑनलाइन, डेफिनेटली आप सबने किया होगा कभी ना कभी यूज़ उसको, ठीक है, या जब हम मम्मी से बोलते हैं कि मम्मी ज़रा पाँच हज़ार रुपये गूगल पे कर दो मुझे, ठीक है, तो हमारे जब गूगल पे में बच्चों पैसा आता है तो आपके पास एक टेक्स्ट मैसेज भी आता है। क्या मैसेज आता है, आप कभी उसको ध्यान से देखना, your bank account is credited with rupees five thousand. तो अब आपको समझ में आया कि क्या बोल रहा है, बैंक अकाउंट इज क्रेडिटेड, मतलब बैंक में आपका पैसा बढ़ा है। और जब, है ना, जब भी आप कुछ पैसा पे करते हो, सपोज आपने पाँच सौ रुपये का कुछ सामान खरीदा और आपने गूगल पे से पेमेंट किया, तब आपके पास एक टेक्स्ट मैसेज आता है, क्या बोलता है वो, your bank account is debited with five hundred rupees. आ रहा है समझ में आप डिफरेंस? ठीक है, ये डिफरेंस होता है बच्चों। तो हम, हमारी जो cashbook है उसमें हम उसमें असेट लाइबिलिटी वाला फंडा रखते हैं कि हाँ हमारा असेट बढ़ रहा है, बैंक बैलेंस बढ़ रहा है तो हम उसको डेबिट कर रहे हैं, और हमारा जब बैंक बैलेंस घट रहा है तो हम उसको क्रेडिट कर रहे हैं। इसको आप ऐसा भी समझ सकते हो कि बैंक के पास ये हमारा क्या पासबुक जो है, इसको आप अगर उसकी तरह समझ लो ना तो आपको बहुत आसान हो जाएगा समझना। इसको अगर आप ये मान लो कि हमारा कैपिटल अकाउंट है, ठीक है, तो बैंक के पास अलग-अलग कस्टमर्स के कैपिटल अकाउंट खुले हुए हैं। अब आपको याद है जब हम बिजनेस में, जैसे बिजनेस और प्रोपराइटर अलग-अलग होते हैं, ठीक है, तो प्रोपराइटर जब भी पैसा लेके आता है तो उसकी कैपिटल अकाउंट को हम क्या करते हैं, क्रेडिट, हम उसको एज ए लोन ट्रीट करते हैं। और जब भी वो ड्राइंग्स करता है, जब भी वो पैसा निकालता है बिजनेस से, तो उसको हम क्या करते हैं, डेबिट। आ रहा है समझ में? वो हमारे कैपिटल अकाउंट को कम कर रहा है। सिमिलरली बस अगर आप पासबुक को एक कैपिटल अकाउंट की तरह सोच लो तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा, आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ये समझो कि बैंक के पास हमारा ये पासबुक के रूप में बैंक ने हमारा एक कैपिटल अकाउंट खोल के रखा हुआ है अपने पास। हम जब भी पैसा डालेंगे एज कैपिटल बैंक में, हमारा क्रेडिट होगा। जब भी हम पैसा निकालेंगे या जब भी पेमेंट्स होंगे बैंक से, तो बैंक उसको क्या करेगा, डेबिट। और बाकी आपको वो गूगल पे का जो मैंने मैसेज वाला बताया था वो तो आपको आई होप आपको याद होगा, ठीक है। और अगर नहीं है तो एक बार आप चेक करके देखो, आपको समझ में आ जाएगा। क्लियर है बच्चों? अब क्या होता है, ये यहाँ पे डेबिट जब बढ़ता है घटता है, यहाँ पे पासबुक में अपना बैंक अपनी अलग एंट्रीज कर रहा है, cashbook में हम अपने हिसाब से अलग एंट्रीज कर रहे हैं। उसके कारण क्या होता है, कुछ डिफरेंसेस क्रिएट हो जाते हैं। कई बार हम पहले एंट्री कर देते हैं, ठीक है, हमने पहले ही एंट्री कर दी कि हाँ हमारा बैंक बैलेंस बढ़ गया, लेकिन बैंक उस चीज़ को दो तीन दिन बाद एंट्री कर रहा है, ठीक है। तो ये सारे डिफरेंसेस को हम एवरी मंथ एंड पे जब भी हमारा बिजनेस जब रन करता है, आप जब प्रैक्टिकली जब अकाउंटिंग वगैरह देखोगे, जब आप ज्वाइन करोगे, जब जॉब वगैरह करोगे या खुद का बिजनेस करोगे, तब आप देखोगे कि आपको हर महीने के एंड पे ये देखना पड़ेगा कि आपका बैंक बैलेंस कितना चल रहा है और आपका एक्चुअली में आपके Accounts की बुक्स में आपका क्या बैलेंस चल रहा है। तो उसको आपको क्या करना पड़ता है, रिकनसाइल, उसको आपको देखना पड़ता है कि किन किन कारणों से वो डिफरेंसेस आ रहे हैं, ठीक है। तो हम अपना बिजनेस का बैलेंस जो है वो बैंक के हिसाब से कर लेते हैं। आ रहा है समझ में? तो बस Bank Reconciliation Statement यही है कि इन इनके बीच में जो मतभेद हैं, जो डिफरेंसेस हैं, उनको रिकनसाइल करना, उन डिफरेंसेस को फाइंड आउट करके उनको एडजस्ट करके वो बैलेंस को सेम कर देना, ठीक है। आ रहा है समझ में? तो BRS is prepared to reconcile the differences between the bank column, the bank column of the cash book, ये हमारा बैंक कॉलम है, ठीक है। तो bank column of the cash as per cash book with the balance as per जो हमारा बैंक स्टेटमेंट या बैंक पासबुक है, उससे हमें ये बैंक बैलेंस को जो हमारा क्लोजिंग बैलेंस रहेगा उसमें क्या डिफरेंसेस आ रहे हैं उसको रिकनसाइल करने को हम क्या बोलते हैं, Bank Reconciliation Statement. आ रहा है समझ में? इतना क्लियर हो रहा है? Bank Reconciliation Statement कौन बनाता है? हम बनाते हैं, ठीक है। जो अकाउंट होल्डर है या कस्टमर है वो प्रिपेयर करता है। क्या प्रिपेयर करता है? ये Bank Reconciliation Statement. ठीक है, बैंक नहीं बनाएगा, बैंक तो आपको सीधे दे देगा ये लो बैंक स्टेटमेंट या ये लो पासबुक में एंट्री करके। ठीक है, उससे आपको मैच करना पड़ेगा अपने बैठ के बुक्स में आपका बैंक बैलेंस आ रहा है और क्या डिफरेंसेस आ रहे हैं, उसको आपको रिकंसिलेशन प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो Bank Reconciliation Statement जो है वो अकाउंट होल्डर या कस्टमर्स प्रिपेयर करते हैं। आ रहा है समझ में? चलिए बहुत बढ़िया। तो आपने यहाँ पे बच्चों मीनिंग समझ लिया कि Bank Reconciliation Statement का मीनिंग क्या होता है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे, दूसरी चीज़ें आगे डिस्कस करेंगे, बस पहले आप ये एक काम करो, नोट कर लो। चलिए बच्चों, तो आप सबने नोट कर लिया, अब बढ़ते हैं आगे। तो आपने meaning of Bank Reconciliation Statement तो पढ़ लिया, अब एक काम करते हैं, क्या समझते हैं? देखो ये तो आपको सबको पता है, जब हमारा बैंक बैलेंस बढ़ता है, ठीक है, अब दो अप्रोच से सोचना। जब बैंक बैलेंस बढ़ेगा, यहाँ पे देखो आपको समझ में आएगा, जब बैंक बैलेंस बढ़ेगा तो cashbook में बैंक बैलेंस जब बढ़ता है तब किस साइड पे लिखते हैं? डेबिट करते हैं उसको हम हमेशा एंट्री क्या करते हैं? Bank account debit to sales, जब भी हमारे पास पैसा आ रहा है। ठीक है, तो जब भी बैंक बैलेंस इंक्रीज होगा cashbook हमारा डेबिट होगा। और जब आपके बैंक अकाउंट में पैसा आता है, बैंक अकाउंट क्या एंट्री करता है, आपको क्या बोलता है? Your bank account is credited. तो आपकी पासबुक में बच्चों क्या कहाँ पे आ जाएगा वो? क्रेडिट साइड पे। हमेशा उल्टा होगा बच्चों, cashbook में अगर आप डेबिट करोगे तो उसका ऑपोजिट, ठीक है, दूसरी एंट्री बैंक के क्या होगा, बैंक के लिए वो क्रेडिट होगा। ठीक है, आ रहा है समझ में? ठीक है, चलो जैसे ऐसा समझ लो, अगर मेरे लिए कोई डेटर है तो मैं उसके लिए क्रेडिटर हूं, समझ में आ रहा है? ध्यान से सुनो, अगर मुझे किसी से पैसा लेना है तो वो मेरे लिए डेटर है, लेकिन वो डेटर के लिए, डेटर को वो पैसा देना है मुझे, तो मैं वो मेरे लिए, मैं उसके लिए क्या हो जाऊंगी, मैं उसके लिए क्रेडिटर हो जाऊंगी। तो सिमिलरली जब मैं यहाँ पे बैंक अकाउंट को क्या कर रही हूँ, डेबिट कर रही हूँ, मतलब बैंक से, मैं बैंक में मेरे पैसे आ गए, मुझे उसको लेना है, उससे लेना है, ठीक है, और यहाँ पे बैंक क्या कर रहा है, क्रेडिट कर रहा है मुझे। समझ में आ रहा है? मैं बहुत अच्छे से डिटेल में आपको समझा रही हूँ क्रेडिटर और डेटर का एग्जाम्पल देके। चलिए, तो ये समझ में आया आपको? चलिए, तो आप जब भी बैंक बैलेंस बढ़ेगा तब cashbook क्या करोगे आप, cashbook में आप डेबिट करोगे और आपकी पासबुक में वो एंट्री क्या होगी, क्रेडिट होगी। और जब भी बैंक बैलेंस घटेगा, जब भी आपका बैंक बैलेंस घटेगा, डिक्रीज होगा, तो डिक्रीज हमेशा बैंक आपका पेमेंट साइड पे आता है, आप क्रेडिट करोगे तो ये आपका पासबुक क्या करेगा, पेमेंट साइड आपका कहाँ लिखेगा, डेबिट साइड पे। आ रहा है समझ में? तो डिक्रीज में क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा बच्चों, cashbook करेगा क्रेडिट और पासबुक करेगा डेबिट। और बैंक बैलेंस इंक्रीज होगा तो cashbook करेगा डेबिट और पासबुक करेगा क्रेडिट। आ रहा है समझ में इतना? ठीक है, क्लियर हुआ? चलो, अब ध्यान से ज़रा देखें एक चीज़, आपको याद होगा जब हमें, हम cashbook बनाते थे, ठीक है, तो हमारा बैंक बैलेंस कई बार वो शुरू में लिखते थे बैंक बैलेंस 2500 है ना, तो हम क्या करते थे, ओपनिंग बैलेंस बच्चों यहाँ पे लिखते थे, ठीक है, टू बैलेंस बीडी, कैश का अमाउंट और बैंक का अमाउंट। लेकिन कई बार वो आपको क्या बोलता था कि बैंक ओवरड्राफ्ट है, मतलब मैंने आपको समझाया भी था, अगर जितना मैंने पैसा मेरा बैंक में जितना डिपॉजिट था उससे ज़्यादा मैंने पैसा विड्रॉ कर लिया है, निकाल लिया है, तो मेरा बैंक क्रेडिट बैलेंस में चला गया है, ठीक है। तो मैं हमेशा वहाँ पे क्या लिखती थी, हमेशा बैंक ओवरड्राफ्ट में यहाँ पे लिखती थी बाय बैलेंस बीडी, और यहाँ पे मैं बैंक अमाउंट लिखती थी, क्रेडिट साइड में लिखती थी, ठीक है, मतलब बैंक का क्या बैलेंस चल रहा है, क्रेडिट बैलेंस। तो बच्चों यहाँ पर जब मेरा क्रेडिट बैलेंस होगा cashbook में, जब मेरा बैंक का क्रेडिट बैलेंस होगा cashbook में, उसको हम और क्या बोलते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, ओवरड्राफ्ट, ठीक है, उसको हम ओवरड्राफ्ट भी बोलते हैं। वो इक्वल होगा किसके, डेबिट बैलेंस। तो अगर मेरा क्रेडिट बैलेंस है cashbook में तो ऑब्वियसली मेरा पासबुक में डेबिट बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। उस डेबिट बैलेंस को हम और क्या बोलते हैं, इसको हम ये भी बोलते हैं अनफेवरेबल। इसको अनफेवरेबल क्यों बोला, क्योंकि ये अनफेवरेबल सिचुएशन है कि आपके बैंक अकाउंट में पैसा है नहीं जितना, उससे ज़्यादा आपने पैसा निकाल लिया, ऐसे याद रख लो, ठीक है। तो ये आपका कौन सा सिचुएशन हो गया, अनफेवरेबल, ठीक है। अब debit balance in cash book, समझ में आ रहा है, इतना आया तो मेरा ये आपको समझ में आ गया credit balance in cash book मेरा ओवरड्राफ्ट है, जो इक्विवेलेंट होगा किसके, डेबिट बैलेंस इन पासबुक के। तो credit balance in cash book को हम क्या बोलते हैं, ओवरड्राफ्ट, और डेबिट बैलेंस इन पासबुक को हम क्या बोलेंगे, अनफेवरेबल, ठीक है। अब उल्टा देखते हैं, चलो, अगर debit balance in cash book है, मतलब मेरे पास बैंक बैलेंस है, पॉजिटिव बैंक बैलेंस चल रहा है मेरा, नेगेटिव नहीं हुआ है अभी, नेगेटिव मतलब ओवरड्राफ्ट है, ठीक है। तो मेरा बैंक बैलेंस अगर डेबिट है तो मेरा पासबुक में भी एक क्रेडिट बैलेंस दिखेगा आपका टोटल, ठीक है। तो आपका debit balance in cash book equal to credit balance in passbook हो जाएगा, और इसको हम क्या बोल देंगे बच्चों, ये हमारा दोनों ये होता है हमारा फेवरेबल। क्लियर है इतना, ठीक है। तो आपने अभी क्या समझ लिया, अभी आपने ये समझ लिया, पहले तो आपने meaning of bank reconciliation statement समझ लिया कि क्या होता है, हम कैसे डिफरेंसेस इसके हम लोग रिकंसाइल करते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़, कौन प्रिपेयर करता है, हम लोग प्रिपेयर करते हैं, जो अकाउंट होल्डर या कस्टमर्स हैं, ठीक है। आपने ये भी समझ लिया कि इसको हम कैपिटल अकाउंट की तरह ट्रीट करते हैं, जब भी पैसा आएगा तो बैंक के लिए वो लाइबिलिटी कि उसको हमें लौटाना है, ठीक है, तो वो क्रेडिट करेगा जब भी पैसा हम बैंक में डालेंगे, और जब भी हम पैसा निकालेंगे तो वो डेबिट करेगा, जैसे हम ड्राइंग्स को डेबिट करते थे, कैपिटल को कम कर लेते थे जब भी पैसा निकालते थे। तो आया समझ में?
चलिए ये हो गया। फिर आपने ये देख लिया कि जब बैंक बैलेंस बढ़ेगा तब cashbook डेबिट होगी, पासबुक क्रेडिट होगी। जब बैंक बैलेंस घटेगा तब cashbook क्रेडिट होगी और पासबुक क्या होगी, डेबिट। अब आपने ये देखा कि जब भी credit balance in cash book होगा तो उसका जस्ट उल्टा क्या होगा, पासबुक में डेबिट बैलेंस हो जाएगा। तो credit balance in cash book क्या होता है, ओवरड्राफ्ट, जो कि इसके लिए क्या हो जाएगी, पासबुक उसको क्या बोलेगा, अनफेवरेबल बैलेंस, ठीक है। और जब हमारा सही होगा सब कुछ, debit balance in cash book मतलब पॉजिटिव बैंक बैलेंस है मेरा, और क्रेडिट बैलेंस इन पासबुक होगा, उसको हम क्या बोलेंगे, फेवरेबल, ठीक है। तो ये हमेशा इक्वल टू बराबर रहेंगे। क्लियर है इतना? चलिए इसको भी आप नोट करो, फिर हम बढ़ते हैं आगे, ठीक है। नोट कर लीजिए इसको। चलिए बच्चों, अब ये देखने के बाद ज़रा हम ये देख लें कि भाई रीज़न क्या है, डिफरेंसेस आने के रीजंस क्या हैं। Bank bank balance, cash book का जो बैंक बैलेंस है और हमारी जो पासबुक है उसके बीच में रीजंस क्या है डिफरेंसेस आने के। तो चलिए, ये जो रीजंस ऑफ डिफरेंसेस हैं बच्चों, ये तीन टाइप के हैं, ठीक है। पहला है डिफरेंस ड्यू टू टाइमिंग, या तो टाइमिंग के कारण डिफरेंसेस आ रहे हैं, या ट्रांजैक्शंस बैंक रिकॉर्ड कर ले रहा है लेकिन हमें बाद में पता चल रहा है, ठीक है, और या कुछ एरर्स हो गई हैं। अब इनको ज़रा डिटेल में देख लेते हैं, उसके बाद फिर हम इनके टाइप्स भी देख लेंगे, ठीक है। तो डिफरेंस ड्यू टू टाइमिंग, इसमें क्या बोल रहा है, there is always a time gap between recording and transaction in books of accounts और बाय द बैंक. तो हमेशा बच्चों एक टाइम गैप रहता है। कई बार क्या होता है कि मैंने cashbook में पहले एंट्री कर ली, बैंक उसकी दो तीन दिन बाद एंट्री कर रहा है, ठीक है, या बैंक ने पहले एंट्री कर ली, मैं उसकी एक दो दिन बाद एंट्री कर रही हूँ, ठीक है। तो हमेशा जो वो टाइम गैप के कारण, टाइमिंग के कारण डिफरेंस आता है, ठीक है। Entry is recorded in either book earlier and in other book later, या तो किसी बुक में पहले रिकॉर्ड हो जाएगा, किसी में बाद में होगा। तो वो क्या होता है बच्चों, हमेशा टाइम गैप के कारण ये डिफरेंसेस आते हैं। तो इसको हम क्या बोलेंगे, डिफरेंस ड्यू टू टाइमिंग। आ रहा है समझ में? नेक्स्ट, कुछ ट्रांजैक्शंस ऐसे होते हैं बच्चों जो बैंक पहले ही रिकॉर्ड कर लेता है, ठीक है। Sometimes transactions are recorded by the bank which become known to the account holder on receiving the bank statement और बैंक पासबुक। तो वो क्या होता है कि बैंक ने पहले ही कुछ एंट्री कर ली, ठीक है, या सपोज बैंक ने, हमारा अकाउंट चल रहा है बैंक के साथ, सपोज बैंक ने उसमें इंटरेस्ट क्रेडिट कर दिया कि ठीक है आपको हमने इंटरेस्ट दे दिया इतने इतने आपका जो भी अमाउंट चल रहा है, ठीक है। अब जब बैंक पासबुक आ रही है हमारे पास, तब हमें पता चल रहा है अच्छा बैंक ने तो इंटरेस्ट क्रेडिट कर दिया है हमारे बुक्स में, तो फिर हम जाके उससे अपना बैंक बैलेंस को cashbook में बढ़ाएंगे। आ रहा है समझ में? ठीक है। तो ये चीज़ें जो है, ये ट्रांजैक्शन जो है बैंक पहले ही रिकॉर्ड कर लेता है, या कुछ किसी ने दूसरे ने हमें आ, हमारे बैंक में पैसे जमा करवा दिए और हमें पता ही नहीं चल पा रहा है, ठीक है। कई बार होता है डेटर ने सीधे हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया और हमें पता ही नहीं चल पाया, हमें थोड़े टाइम बाद पता चला, ठीक है। जब हमने बैंक स्टेटमेंट या बैंक पासबुक देखी तब पता चला कि अच्छा ये तो पैसे आ गए हैं।
तो ये वाले कौन से हो जाएंगे, transactions recorded by the bank. तो ये इसमें जो आएंगे वो मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कौन कौन से ट्रांजैक्शंस आते हैं। नेक्स्ट, एरर्स हो सकती हैं। जैसे सपोज मैंने अपनी cashbook में ग्यारह हज़ार की जगह दस हज़ार लिख दिया, लेकिन मैंने पेमेंट ग्यारह हज़ार का किया है, लेकिन मैं अपनी cashbook में क्या दिखा रही हूँ कि दस हज़ार रुपये से पेमेंट किया है, ठीक है, लेकिन बैंक ने उसको ग्यारह हज़ार ही दिखाया है, तो वो मेरे बिहाफ पे एरर हो गई। या कई बार क्या होता है कि बैंक से कुछ एरर हो सकती है, बैंक मेरा, मेरे अकाउंट में पैसे आने की जगह रमेश मेरा नाम है, उसने महेश के बुक अकाउंट में कर दिया। या हो सकता है कि दो महेश थे, एक महेश एस एक महेश आर, तो उसने महेश आर का जो पैसा जमा करना था वो उसने महेश एस के अकाउंट में डाल दिया। तो किसी के भी बिहाफ पे एरर हो सकती है, या तो बैंक एरर कर सकता है या तो मैं एरर कर सकती हूँ। तो वो जो ट्रांजैक्शंस हैं वो हमारे कहाँ पे किसके अंडर आइडेंटिफाई होंगे, एरर्स के कारण अंडर। तो आ रहा है समझ में? तो आपको बच्चों अब तीन रीजन समझ में आ गए। पहला रीजन, रीजन ऑफ डिफरेंस क्या है, ड्यू टू टाइमिंग, ठीक है, टाइम गैप जो आ रहा है रिकॉर्ड करने के कारण, उस कारण से डिफरेंसेस आ रहे हैं। या हमें पता ही नहीं चल रहा है, बैंक में वो एंट्री हो जा रही है, हमें बाद में पता चल रहा है, तो वो आ जाएगा transactions recorded by the bank, but हमें तब पता चल रहा है जब हमें बैंक स्टेटमेंट देख रहे हैं हम या अपनी पासबुक चेक कर रहे हैं, ठीक है। और तीसरा रीजन ऑफ डिफरेंस क्या है, एरर्स, या तो बैंक ने एरर कमिट किया या तो मैंने एरर कमिट किया, दैट इज एरर्स में be committed by the bank और कस्टमर और अकाउंट होल्डर, ठीक है, क्लियर है इतना? तो आपको रीजन ऑफ डिफरेंसेस तो समझ में आ गए, तो ये तीनों नोट कर लो। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे हर रीजन के अंडर एग्जाम्पल ऑफ ट्रांजैक्शंस कौन कौन से हो सकते हैं, ठीक है। चलिए इसको नोट कर लीजिए। चलिए बच्चों, तो आप लोगों ने ये देख लिया कि जो हमारा रीजन ऑफ डिफरेंस है किसके बीच में, cashbook के बैंक कॉलम में जो आता है हमारा बैलेंस और जो हमारी पासबुक में बैलेंस आ रहा है, उनमें जो डिफरेंस का कारण है वो क्या होता है, difference due to timing. Timing का आपने समझा, transactions recorded by bank, bank ने रिकॉर्ड कर लिए लेकिन हमें वो पता ही नहीं चले, ठीक है, हमें तब पता चले जब हमने अपनी बैंक स्टेटमेंट देखी। और एरर्स मतलब हमने या बैंक ने किसी ने भी एरर कर दी, उसके कारण हमारे डिफरेंसेस आ गए, ठीक है। तो ये आपने टाइप्स ऑफ रीजंस आपने देख लिए कौन-कौन से होते हैं। अब बच्चों हर एक टाइप में हम कुछ ट्रांजैक्शंस देखने वाले हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ जाएगा कि अच्छा ये जो डिफरेंसेस आ रहे हैं ये टाइमिंग के कारण आ रहे हैं, ये जो डिफरेंसेस आ रहे हैं ये ट्रांजैक्शन बैंक में रिकॉर्ड करने के कारण आ रहे हैं, और ये जो डिफरेंस आ रहा है वो एरर्स के कारण, ठीक है। तो चलिए मैंने आपके लिए ईजी बनाने के लिए उन ट्रांजैक्शंस को बाइफर्केट करके रखा हुआ है। तो सबसे पहले हमारा जो डिफरेंस ड्यू टू टाइमिंग था बच्चों, सबसे पहला रीजन, ठीक है, उसमें क्या-क्या ट्रांजैक्शंस आ सकते हैं आप ध्यान से समझो, एक एक चीज को मैं एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगी तो आपको समझ में आ जाएगा। चलिए सबसे पहला रीजन क्या हो सकता है डिफरेंस ड्यू टू टाइमिंग में, टाइम गैप आने में, कि हमने चेक तो इशू कर दिया है, ठीक है। सपोज मुझे किसी को पेमेंट करना था, यहाँ पे एग्जाम्पल समझ लेते हैं। जैसे ये मैं हूं, ठीक है, मैंने किसी को चेक दे दिया, मैंने इशू कर दिया पेमेंट के लिए, ठीक है, ये बी है, मैंने उसको पेमेंट, ये चेक दिया पेमेंट करने के लिए, लेकिन बी जो है उसके पास चेक रखा हुआ है, ठीक है, वो जाके अपने बैंक में उसने अभी चेक डिपॉजिट नहीं किया, ठीक है। तो मैंने तो बच्चों क्या दिखा दिया अपनी cashbook में कि चेक इशू, मतलब हम क्या दिखा देते हैं, टू बैंक, बैंक से पेमेंट हो गया, हम बैंक बैलेंस को कम कर देते हैं अपनी cashbook में, ठीक है, बैंक को क्रेडिट करके। लेकिन एक्चुअली जब तक सामने वाला जाके अपने बैंक में ये चेक लगाएगा नहीं तब तक हमारे एक्चुअल बैंक बैलेंस से वो पैसा कटेगा नहीं, ठीक है। तो हमारी जो बैंक की पासबुक होगी, ठीक है, या बैंक स्टेटमेंट होगा, वहां पे वो चीज डेबिट नहीं हुई होगी, ठीक है, वहां से हमारा बैंक बैलेंस कम हुआ नहीं होगा। तो इस कारण से बच्चों हमारा cashbook में से हमने कम कर दिया वो अमाउंट, लेकिन हमारा बैंक बैलेंस में से, हमारा एक्चुअली पासबुक में से वो अमाउंट नहीं कम हुआ। तो ये कारण हो गया हमारा डिफरेंस आने का, सबसे पहला टाइमिंग डिफरेंस, कि आपने जब इशू किया जरूरी नहीं सामने वाला उसको तभी प्रेजेंट भी कर दे सेम डे, हो सकता है वो दो तीन दिन बाद प्रेजेंट करे उस चेक को, ठीक है। तो पहला रीजन हो जाएगा बच्चों cheques issued but not yet presented for payment. तो अब इसका इंपैक्ट क्या होगा, ठीक है, हम लोग cashbook और पासबुक दोनों पे हर ट्रांजैक्शन का इंपैक्ट देखेंगे। तो इसका इंपैक्ट ये होगा बच्चों कि हमने cashbook को, cashbook को हम दिखाएंगे, cashbook हमारी क्या हो जाएगी कम, हमने चेक इशू किया तो हमने अपनी cashbook में उसको क्रेडिट पेमेंट की एंट्री दिखा दी, लेकिन हमारी पासबुक में कोई ज़्यादा कोई भी एंट्री नहीं हुई है तो हमारी पासबुक क्या रहेगी, ज़्यादा, ठीक है। तो हमेशा cashbook आपकी कम हो जाएगी और पासबुक आपकी cashbook से ज़्यादा रहेगी। क्लियर है इतना? ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं, cheques deposited into the bank but not yet cleared. अब क्या होता है बच्चों, कई बार जैसे आपको पता नहीं आपको ने एक्सपीरियंस किया है कि नहीं, कई बार आप जब चेक जमा करने जाओगे, ठीक है, तो आप जब भी चेक डिपॉजिट करते हो बैंक में तो ऐसा नहीं कि बिल्कुल तुरंत तुरंत आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ जाता है, थोड़ा टाइम लगता है, कई बार एक दो दिन तीन दिन लगते हैं प्रोसेसिंग होने में और आपके बैंक अकाउंट में पैसा आने में, ठीक है। तो आपने जब चेक डिपॉजिट किया तो आप क्या समझ लोगे कि भाई मेरे बैंक अकाउंट में पैसा आ गया, तो आप क्या करते हो, बैंक अकाउंट को क्या कर दोगे, डेबिट। तो आपकी cashbook में जो आपका बैंक कॉलम है आप cashbook में बढ़ा दोगे, उसको डेबिट कर दोगे। लेकिन अभी आपके दो तीन दिन तक आपके जब तक बैंक अकाउंट में पैसा नहीं आएगा तब तक आपकी पासबुक में एंट्री नहीं होगी, तो आपकी पासबुक कम पे दिख रही होगी, आ रहा है समझ में डिफरेंसेस? ठीक है, तो ये मैं आपको सारी स्टोरीज के रूप में सम, समझा रही हूँ, इसलिए आपको ईजी हो जाएगा। ठीक है, हर चीज़ को इमेजिन करने की कोशिश करो। ठीक है, तो आप, आपको ये सब रटने की ज़रूरत नहीं है कि ये ट्रांजैक्शन होगा तो ये इंपैक्ट होगा, ये प्लस माइनस होगा, बिल्कुल भी मत रटना, सिर्फ समझो और लॉजिक से क्वेश्चंस आपके पूरे सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला पार्ट, इसको ध्यान से सुनो। तो आपने ये देख लिया, मैं फिर से डिफरेंस ड्यू टू टाइमिंग में बच्चों बस यही दो ट्रांजैक्शन आते हैं हमारे टाइम गैप के कारण। ठीक है, हमारा जो टाइम गैप क्या हो रहा है, पहला टाइम गैप ये हो रहा है कि हमने चेक इशू कर दिया बट सामने वाले ने अपने बैंक में जाके प्रेजेंट नहीं किया और हमारे बैंक से हमारा पैसा भी कटा नहीं है, लेकिन हमने अपनी cashbook को कम कर लिया। ठीक है, cashbook में अपना बैंक बैलेंस को कम कर लिया, लेकिन हमारा रियल में हमारा पासबुक में बैलेंस ज़्यादा ही है। ठीक है, तो इससे इसमें इंपैक्ट आ गया, cashbook कम होगी, पासबुक ज़्यादा रहेगी। Cheque deposited into the bank but not yet cleared में आपने देखा कि हमने चेक तो डिपॉजिट कर लिया, लेकिन बैंक ने अभी दो तीन दिन वो चेक प्रोसेस करने में लगा के हमारा बैंक अकाउंट में पैसे आने में देरी है, लेकिन हमने cashbook में अभी से एंट्री कर ली कि भाई पैसा तो आ गया, हमने पहले ही खुशी मना ली। ठीक है, तो cashbook बढ़ गया लेकिन आपका अभी पासबुक में बैलेंस कम रहेगा, तो एक डिफरेंस ये आ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। तो बच्चों डिफरेंस ड्यू टू टाइमिंग वाले ट्रांजैक्शन आपको क्लियर हो गए। अब आगे आते हैं, देखते हैं ट्रांजैक्शंस रिकॉर्डेड बाय बैंक। तो बच्चों अब ये ऐसे ट्रांजैक्शंस हैं जो बैंक ने तो रिकॉर्ड कर लिए हैं, लेकिन हमें तो पता ही नहीं था कि ऐसा कुछ हो चुका है। ठीक है, हमें तब पता चला जब हमारे हाथ में बैंक स्टेटमेंट या पासबुक आई कि अच्छा ये एंट्री हुई है। ठीक है, ये बैंक ने ये एंट्री करी है। चलिए, पहला सपोज हमारा जो सेविंग्स अकाउंट है या करंट अकाउंट जो भी है, उस पर बैंक ने इंटरेस्ट क्रेडिट कर दिया। ठीक है, तो अब हमने कब, बैंक ने तो क्रेडिट कर दिया, मतलब बैंक ने हमारा बैंक बैलेंस बढ़ा दिया, तो हमारी पासबुक में बैलेंस ज़्यादा आएगा। ठीक है, आपका बैंक स्टेटमेंट में बैलेंस ज़्यादा आ रहा होगा, लेकिन हमें तो पता ही नहीं था कि हमारे बैंक अकाउंट में इंटरेस्ट क्रेडिट हो गया है, तो हम अपने cashbook में हमने वो एंट्री नहीं की, तो cashbook का बैलेंस हमारा कम रहेगा। आ रहा है समझ में? ठीक है, तो बैंक ने इंटरेस्ट क्रेडिट कर दिया बट हमने उसको रिकॉर्ड नहीं किया cashbook में, तो हमेशा आपका बैंक ज़्यादा रहेगा क्योंकि उसने इंटरेस्ट दे दिया है आपको। ठीक है, क्लियर है ये। चलिए नेक्स्ट, बैंक चार्जेस या interest charged by the bank but not recorded in cash book. तो कई बार बैंक ने कुछ हमसे बैंक चार्जेस वगैरह डेबिट कर दिया, हमारे बैंक अकाउंट को उतने से कम कर दिया, ठीक है, या कोई इंटरेस्ट चार्ज कर लिया किसी चीज़ पे, हमें वो पता ही नहीं था, हमने उसको अपनी cashbook में रिकॉर्ड ही नहीं किया हुआ है। तो बच्चों हमारा bank balance that is passbook का बैलेंस हमारा कम होगा, ठीक है, क्योंकि बैंक ने ये इंटरेस्ट चार्ज कर लिया हमारे बैंक अकाउंट से, उतना पैसा डिडक्ट कर लिया, लेकिन हमारी cashbook में हमने वो डिडक्ट नहीं किया, तो हमारी cashbook ज़्यादा से दिख रही होगी।
क्लियर है? पूरी कहानियां समझ में आ रही हैं? ठीक है, नेक्स्ट ट्रांजैक्शन क्या हो जाएगा? Interest and dividends collected by the bank. तो इंटरेस्ट या जो डिविडेंड है बैंक ने कलेक्ट कर लिया हमारे बिहाफ पे, ठीक है। हमने सपोज कहीं इन्वेस्ट किया हुआ था, किसी शेयर्स में लगाया हुआ था पैसा या कहीं पे लगाया हुआ था, उससे इंटरेस्ट या डिविडेंड आ गया डायरेक्टली हमारे बैंक में, हमें पता ही नहीं चला, ठीक है। तो जब इंटरेस्ट या डिविडेंड कलेक्ट कर लिया बैंक ने, तो बैंक ने क्या किया, बैंक बैलेंस बढ़ा दिया, तो हमारी पासबुक में बैलेंस ज़्यादा आएगा, लेकिन हमें तो पता ही नहीं था, तो हमारा cashbook कम पे दिख रहा होगा, ठीक है, आ रहा है समझ में? चलिए, similarly direct payments by the bank. Suppose bank ने डायरेक्टली हमारे बैंक अकाउंट से डिडक्ट करके किसी चीज़ को कहीं पे पे करना होगा, हमने उनको बोला होगा कि आप डायरेक्टली पे कर देना, तो उन्होंने पे कर दिया, ठीक है, डायरेक्टली पेमेंट बैंक ने कर दिया, तो मतलब आपका बैंक बैलेंस कम हो गया, ठीक है, लेकिन आपको तो पता ही नहीं था, ठीक है, तो आपने cashbook में एंट्री नहीं करी हुई है, तो अभी आपकी cashbook क्या दिखेगी, ज़्यादा से दिखेगी। क्लियर है इतना? ठीक है। नेक्स्ट है direct deposit into bank by customer. Suppose हमारा कोई कस्टमर था, उसने डायरेक्टली हमारे बैंक अकाउंट में जाके पैसा डिपॉजिट कर दिया, अब हमें बताया भी नहीं, हमें पता ही नहीं चला, ठीक है, तो हमारा उसने डायरेक्टली डिपॉजिट कर दिया तो हमारा बैंक बैलेंस बढ़ गया, ठीक है, पासबुक का बैलेंस बढ़ गया, लेकिन हमने cashbook में उसकी एंट्री ही नहीं करी है अभी कि पैसे आने की, तो हमारा cashbook कम पे दिख रहा होगा। क्लियर है इतना? ठीक है। नेक्स्ट देखो, dishonour of a bill discounted with the bank, ठीक है, तो हमने एक बिल डिस्काउंट करवाया था बैंक से, वो डिसऑनर हो गया, ठीक है, तो बैंक ने हमारा बैलेंस कम कर दिया डिसऑनर होने के कारण, ठीक है, लेकिन हमें पता नहीं था, तो हमारा cashbook में ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर रहा होगा। क्लियर है इतना? फिर नेक्स्ट क्या है, bills collected by the bank on behalf of customer, ठीक है, तो कुछ बिल्स हैं जो बैंक ने हमारे बिहाफ पे कलेक्ट कर लिए हैं, ठीक है, तो बैंक हमारा ज़्यादा से बैंक बैलेंस बढ़ा दिया होगा और हमें पता नहीं है, तो हमारा cashbook कम से दिख रहा होगा। क्लियर हो रहा है इतना? आ रहा है समझ में? अब एरर्स में देख लेते हैं क्या बच रहा है हमारा। तो बच्चों अब एरर्स क्या क्या किस किस टाइप की हो सकती हैं, ठीक है, क्या डिफरेंसेस हो सकते हैं एरर्स आने के कारण। पहले cheques deposited but not recorded, तो हमने बैंक में जाके cheques तो डिपॉजिट भी कर दिए, लेकिन हम भूल गए क्या कि अरे cashbook में बैलेंस बढ़ाना था, तो चेक डिपॉजिट कर दोगे जब आप, तो आपका पासबुक में बैलेंस बढ़ जाएगा, ठीक है, बैंक उसको आपने चेक डिपॉजिट किया तो बैंक आपका बैलेंस बढ़ाएगा, ठीक है, लेकिन आपने अपनी cashbook में रिकॉर्ड ही नहीं किया कि आपने चेक डिपॉजिट कर दिया है, तो आपकी cashbook जो है वो कम से दिख रही होगी, क्योंकि आपने चेकबुक में अपना पैसा आने की एंट्री नहीं करी, ठीक है। Next, cheques recorded but not deposited. अब ये उल्टा हो गया, क्या कि आपने cheques रिकॉर्ड कर लिए कि भाई हमारे पास पैसा आया है, जैसे चेक मिला आपको, आपने अपनी cashbook में एंट्री कर ली क्या कि भाई पैसा आया है, तो cashbook को आपने बढ़ा लिया, लेकिन आपने उसको जाके बैंक में डिपॉजिट करना ही भूल गए, वो आपके ड्रॉर में पड़ा रह गया आपका चेक, ठीक है, तो आपकी बैंक बैलेंस तो बढ़ ही नहीं पाया, तो आपका bank balance that is passbook में आपका बैलेंस कम से दिख रहा होगा। आ रहा है समझ में क्यों डिफरेंसेस आते हैं? क्लियर है? तो ये हो गया हमारा cheques रिकॉर्ड कर लिया हमने, लेकिन उसको डिपॉजिट करना भूल गए। Next, payment side of cash book was rupees hundred short. अब देखो इस तरह से कंफ्यूज नहीं होना, अगर चीजें इमेजिन करोगे तो आप समझ जाओगे। cashbook में ये हमारा क्या होता है, ये हमारा रिसीट साइड होता है और ये हमारा पेमेंट साइड होता है, ठीक है। अब वो बोल रहे हैं कि payment side of cash book was rupees hundred short, तो आप सौ रुपए पेमेंट में आपको रिकॉर्ड करना था, ठीक है, कि आपने पे किए हैं, लेकिन आप उसको रिकॉर्ड करना भूल गए, तो मतलब आपका जो cashbook का बैलेंस है वो सौ रुपये से ज़्यादा दिख रहा होगा, ठीक है, जो क्लोजिंग बैलेंस है, क्योंकि आपने सौ रुपये यहाँ पे पेमेंट साइड पे रिकॉर्ड नहीं किया, ठीक है। तो ये आपका बच्चों यहाँ पे आपका cashbook में आप रिकॉर्ड करना सौ रुपये पेमेंट साइड पे भूल गए, ठीक है, payment side of cash book was rupees hundred short, तो ये आप भूल गए, तो cashbook का बैलेंस ज़्यादा दिख रहा होगा, लेकिन आपने पेमेंट तो किया है, बैंक से पैसा तो कटा है, तो बैंक ने तो अपनी बराबर एंट्री करी होगी, तो आपका बैंक बैलेंस तो कम हुआ होगा, तो ये एक डिफरेंस हो जाएगा, एक एरर, ये हमसे एक एरर हो गई। Next, receipt side of cash book under cast by hundred. तो देखो जैसे यहाँ पे पेमेंट साइड आप हंड्रेड लिखना भूल गए, सिमिलरली आप यहाँ पे एक एक और केस है कि आप रिसीप्ट साइड पे हंड्रेड रुपीज अंडर कास्ट मतलब लिखना भूल गए, अंडर कास्ट था, सौ रुपये से कम आपने रिकॉर्ड किया रिसीट साइड, सौ रुपये और होना चाहिए था। तो बच्चों रिसीट साइड पे अगर आप सौ रुपये लिखना भूल गए तो मतलब जो आपका क्लोजिंग बैलेंस आएगा उसमें सौ रुपये क्या आ रहा होगा, कम आ रहा होगा, ठीक है। तो आपकी cashbook में अगर आप रिसीट साइड पे रिकॉर्ड करना भूल गए तो आपकी cashbook में बैलेंस कम आ रहा होगा, लेकिन बैंक में तो वो सौ रुपये आए होंगे, ठीक है, तो मेरा बैंक बैलेंस तो उतने से बढ़ गया होगा।
क्लियर है इतना? ठीक है। Next, payment side of cash book overcast by rupees hundred. अब यहाँ पे देखो अंडरकास्ट और ओवरकास्ट का मतलब, अंडरकास्ट मतलब रिकॉर्ड ही नहीं किया, ओवरकास्ट मतलब आपने ज्यादा पेमेंट सौ रुपए का एक्स्ट्रा, मतलब आपको सपोज आपको क्या करना था कि आपको एंट्री करनी थी सौ रुपए पेमेंट दिखाना था, लेकिन आपने गलती से क्या कर दिया, सौ रुपए और ज्यादा दिखा दिया, दैट इज आपने इसको दो सौ दिखा दिया, तो सौ रुपए से ज्यादा आपने अपना ओवरकास्ट दिखा दिया, ओवरकास्ट हो गया हमारा पेमेंट साइड। ठीक है, तो सौ रुपए से अगर आपने पेमेंट ज़्यादा दिखा दिया है, मतलब आपने cashbook का बैलेंस उतने से और कम कर दिया। देखो इमेजिन करने की कोशिश करो जो मैं बोल रही हूँ, ठीक है। तो अगर आपने सौ रुपये से ज़्यादा पेमेंट अपनी cashbook में दिखा दिया है तो आपके हाथ में उतना कम कैश बच रहा है, उतना कम आपके बैंक में उतना कम बैलेंस बच रहा है। आपने दिखाया कि भाई हमने दो सौ रुपये पे किया, बट एक्चुअली आपने तो सौ रुपये ही पे किया था, तो आपने अपने बैंक कॉलम को cashbook में जो था, ठीक है, उसको आपने ज़्यादा कम कर दिया, तो आपका सौ रुपये से cashbook ज़्यादा कम हो रहा होगा और पासबुक आपका ज़्यादा आ रहा होगा। क्लियर है इतना, समझ में आया? तो आपने बच्चों सारे टाइप्स ऑफ ये जो रीजंस हैं हमारे किस किस टाइप के होते हैं, डिफरेंसेस ड्यू टू टाइमिंग होता है, एक transaction recorded by the bank और एक एरर्स, इनके अंडर आपने पूरा कैटेगरी वाइज सारे ट्रांजैक्शंस भी समझ लिए, ठीक है, और आपने ये भी समझ लिया कि इसका इम्पैक्ट क्या हो रहा होगा, कब cashbook हमारी कम दिख रही होगी, कब ज़्यादा दिख रही होगी, कब हमारा बैंक स्टेटमेंट में कम दिख रहा होगा, ज़्यादा दिख रहा होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ये मूल मंत्र है इस चैप्टर का, इसको आप प्लीज़ नोट कर लीजिए। इसके बाद बस हम फॉर्मेट देखेंगे, हमारे कॉन्सेप्ट्स ओवर हो जाएंगे, उसके बाद हम क्वेश्चंस पे बढ़ेंगे। चलिए, तो इसको आप नोट कर लीजिए बच्चों। चलिए बच्चों, नोट कर लिया आप लोगों ने, चलिए बहुत बढ़िया। अब बस हमें एक चीज़ और देखनी है जो इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन स्टार्ट करने के पहले, वो क्या है, लिख लीजिए आप फटाफट। ये है हमारा format of bank reconciliation statement, ठीक है। चलो अब इसका फॉर्मेट कैसा होगा बच्चों, ये देखिए जरा आप पहले। इसके दो टाइप से फॉर्मेट्स बना सकते हो, ऑल्टरनेटिव फॉर्मेट भी हमें बुक में दिया हुआ है, लेकिन मैं ज़्यादा प्रेफर ये वाला फॉर्मेट करती हूँ क्योंकि ये ज़्यादा ईजी टू अंडरस्टैंड है।
हम्म, तो आप यहाँ पे क्या लिख दोगे, पर्टिकुलर्स, ठीक है, यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, अमाउंट, ठीक है, और यहाँ पे आप लिख दो bank reconciliation statement, ठीक है, एज ऑन, यहाँ पे आप डेट डालोगे, सपोज आप जनवरी में बना रहे हो तो थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। तो bank reconciliation statement as on thirty first January twenty twenty one, जिस भी डेट को आप वो रिकंसिलिएशन बना रहे हो, मंथ एंड पे बना रहे हो, ईयर एंड पे बना रहे हो, वो आप डेट डाल दोगे। क्लियर है? और दो कॉलम बनेंगे बस, पर्टिकुलर्स के और अमाउंट के। अब यहाँ पर आपको बैलेंस दिया रहेगा किसी भी एक चीज का, बैलेंस एज पर cashbook दिया रहेगा, ठीक है, या पासबुक दिया रहेगा, ठीक है। अब आपको जैसे suppose balance as per cash book दिया है, ठीक है, और आपको टैली करना है क्या कि क्या चीज़ें आपने ज़्यादा जोड़ दी या क्या चीज़ें आपने रिकॉर्ड नहीं की जो बैंक ने रिकॉर्ड किया है, ठीक है। तो वो चीज़ें आप क्या करोगे, देखो किस तरह से रिकॉर्ड करोगे, यहाँ पे ऐड, यहाँ पे लेस, ठीक है। तो जो भी ट्रांजैक्शंस बच्चों, जो ये टाइमिंग डिफरेंसेस हमने देखे थे, ये जो सब चीज़ें आ रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे इनका सबका एडजस्टमेंट होगा। कुछ चीज़ें हम ऐड करेंगे, ठीक है, कुछ चीज़ें हम लेस करेंगे। तो यहाँ पे हमारा पहले बैलेंस लिखेंगे, उसमें से फिर हम जो चीज़ें ऐड करेंगे उसका टोटल हम फिर यहाँ पे ऐड करेंगे, ठीक है। फिर कुछ चीज़ें हम लेस करेंगे, उसका टोटल हम यहाँ पे, ठीक है। क्लियर है, फॉर्मेट समझ में आ रहा है? और एंड में, एंड में पहले आपको जैसे अगर ओपनिंग बैलेंस दिया है cashbook का, ठीक है, तो एंड में आपका बैलेंस किसका आएगा, पासबुक का आएगा, सारे एडजस्टमेंट करने के बाद, ठीक है, तो जो भी चीज़ें आपको एडजस्टमेंट करना है, जो भी चीज़ें प्लस माइनस करना है, वो करने के बाद आपका क्या आ जाएगा, बैलेंस एज पर पासबुक, ठीक है। और जब बैलेंस एज पर पासबुक पहले दिया होगा तो आपका यहाँ पे सारे एडजस्टमेंट्स ऐड लेस करने के बाद किसका क्या आ जाएगा आपका balance as per cash book. आ रहा है समझ में? और यहाँ पे आपका आ जाएगा अमाउंट, आप रिकनसाइल कर लोगे। आपको फॉर्मेट नोट कर लो, ठीक है। ये हम क्वेश्चंस करेंगे तो आपको और ज़्यादा क्लियर करे हो जाएगा, ये नोट करो। फिर मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट आपको एक चीज़ रूल बताने वाली हूँ जिससे आपके सारे bank reconciliation statement के क्वेश्चंस सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। जल्दी से नोट करिए, ठीक है। तो फॉर्मेट समझ में आ गया आपको। अब इसी में आपको एक मैं छोटा सा रूल समझा देती हूँ, ज़रा ध्यान से देखो। अगर आपका दिया हुआ है balance as per cash book, ठीक है, इसको भी हम हटा देते हैं, ठीक है। तो आपको बच्चों अराइव करना है क्या कि आपका balance as per cash book ये है और आपको आना है बैलेंस एज पर पासबुक पे, ठीक है। तो आपको जो भी जिस पे जो नीचे लिखा है जिस पे हमको अराइव करना है इवेंचुअली कि आपका balance as per cash book tally हो जाए किससे, बैलेंस एज पर पासबुक से, ठीक है। तो हमेशा आप क्या बोलोगे, अगर मैं cashbook में प्लस माइनस एडजस्टमेंट करके किसका बैलेंस निकाल रही हूँ, पासबुक का, तो पासबुक कौन मेंटेन करता है, बैंक। तो तब आप क्या बोलोगे, रूल है do what bank has done. मतलब मैम क्या होता है इसका, इसका मतलब ये होता है कि cashbook में अगर बैंक ने उस चीज को रिकॉर्ड किया और हमने नहीं किया है तो रिकॉर्ड कर लो, जो बैंक ने किया है वो कर लो। बैंक ने कहा है खड़े हो जाओ तो हम खड़े हो जाएंगे, बैंक ने कहा बैठ जाओ तो हम बैठ जाएंगे, बैंक ने कहा ऐड, बैंक ने ऐड किया है तो हम भी ऐड कर लेंगे, और बैंक ने कम किया है उस चीज़ को लेस किया है तो हम भी उसको लेस कर लेंगे, ठीक है। जब भी आपको बैलेंस एज पर पासबुक नीचे निकालना होता है, उससे रिकंसाइल करना होता है, तो पासबुक कौन मेंटेन करता है, बैंक। तो हम क्या बोलेंगे, do what bank has done, और ये सोच के पूरा क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है, I guarantee you. Next, अगर यहां पर उल्टा होता बच्चों, ठीक है, यहां पर यह होता कि बैलेंस एज पर यह आपको दिया होता पासबुक या बैंक स्टेटमेंट, ठीक है, और आपको निकालना होता किससे रिकंसाइल करना होता आपको, cashbook से, ठीक है। तो आप पासबुक में सारे प्लस माइनस किसके हिसाब से करोगे, cashbook लाने के हिसाब से, cashbook का बैलेंस लाने के हिसाब से। और cashbook कौन मेंटेन करता है, कस्टमर। तो यहाँ पे रूल क्या हो जाएगा, do what customer has done, customer ने जो किया है वो करो। तो यहाँ पे आपका रूल हो जाएगा do what customer has done, ठीक है। तो अगर कस्टमर ने cashbook में, जो हमारा अकाउंट होल्डर है, उसने अगर अपनी cashbook में प्लस किया है तो हम भी बैंक स्टेटमेंट पासबुक में प्लस कर देंगे। उसने अगर माइनस किया है तो हम भी माइनस कर देंगे। उसने कहा है खड़े हो जाओ तो खड़े हो जाएंगे, उसने कहा बैठो तो बैठ जाएंगे। जो उसने किया है वो हम अपनी पासबुक में उसको सेम एडजस्टमेंट कर लेंगे, तो आपका balance as per cash book निकल जाएगा। क्लियर है इतना? ठीक है, तो चलो जल्दी से रूल्स फिर से रिवाइज कर लेते हैं। अगर आपको balance as per cash book से अराइव करना है किस पे, बैलेंस एज पर पासबुक पे, ठीक है, तो यहाँ पे हमें पासबुक के बैलेंस पे अराइव करना है और पासबुक कौन मेंटेन करता है, बैंक। तो आपका रूल हो जाएगा do what bank has done, ठीक है। और अगर आपका दिया हुआ है balance, balance as per passbook, ठीक है, और आपको निकालना है balance as per cash book, ठीक है, तो cashbook पे अराइव करना है बच्चों। cashbook कौन मेंटेन करता है, अकाउंट होल्डर या कस्टमर? तो do what customer has done. तो अगर कस्टमर ने प्लस किया है तो हम भी प्लस कर देंगे पासबुक में, अगर कस्टमर ने माइनस किया है तो हम भी माइनस कर देंगे, और ऐसे प्लस माइनस करते करते हम balance as per cash book पे आ जाएंगे। Similarly balance as per cash book दिया हुआ है, ठीक है, तो अगर बैंक ने do what bank has done rule है, अगर बैंक ने ऐड किया है तो ऐड कर देंगे, बैंक ने लेस किया है तो लेस कर देंगे, और ऐसे करके हम बैलेंस एज पर पासबुक पे अराइव कर लेंगे। आ रहा है समझ में? ये रूल नोट कर लो जल्दी से, ठीक है बच्चों, क्लियर है? तो I hope आपको bank reconciliation statement के कॉन्सेप्ट्स, फॉर्मेट और रूल्स अच्छे से क्लियर हो गए हैं, ठीक है। ये रूल से अगर आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे देखना आप कितनी आसानी से कर पाओगे, बस ये रूल दिमाग में रख लेना, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे, सारे इलस्ट्रेशंस करेंगे अगले लेक्चर में। तो I hope आपको आज के कॉन्सेप्ट्स पूरे क्लियर हो गए bank reconciliation statement के। अगर कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख दो, उसको हम अगले सेशन में डिस्कस कर लेंगे। चलिए बच्चों, तो मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, सारे इलस्ट्रेशंस डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए।